22 जन्वरी को होने वाले अयोध्या में सबसे बड़े कारेकरम को लेकर तैयारिया पूरे चरम पर है वही चंदीगड के जो सुन्दर कान सबा है उन्होंने भी एक लेटर चंदीगड के प्रशाशक वा गवर्नर पंजाब के उनको लिखी है कि उस दिन चंदीगड के अगर हम बात करें तो चंदीगड में जितने भी तमाकू, मीट शॉप, शराब के ठेके वो बंद होने चाहिए उसको लेकर एक गवर्नर को मेमरेंडम दिया गया है क्योंकि उस दिन एक गोल्डन पवित्र दे मनाने की बात की गई है जिसको लेकर सभी इकटा हुए थे और सैसला हुआ कि उस दिन जितनी भी जो वाइन शॉप्स हैं और जो मीट शॉप्स हैं उनको बंद किया जाए और वो क्योंकि उस दिन बहुत बड़ा कारेकरम कह सकते हैं कि पूरे विश्व में यह पूरा कारेकरम को लेकर तयारिया की जा रही है और खुद प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी वहाँ पर पहुंचेंगे इसलिए जगा-जगा यहाँ पर तयारिया की जा रही है उसके लिए जो सुन्दर कान सबा है वो हमारे साथ मौजूद है उन्होंने एक लेटर लिखा है महिला सुन्दर कान सबा ने जिसमें सब्जेक्ट दिया है रिक्वेस्ट टू क्लोज दा वाइन सिगरेट एन मीट शॉप ऑन बाइस एक दो हजार चौबिस इन चंडिगर जैन क्या मख्सब जैशी राम सभी बैंने बोलों जैशी राम हमने ये आपको पता कि 22 जनवरी को पूरे देश में क्या पूरेविश में जहां भी हमारे नागरिक रहते हैं हिंदुस्तानी रहता है बहुत भब्या प्रोग्राम बाई जन्मिन को होने जा रहा है बगवान शीरी राम जी बधारने वाले हैं पांसो साल का इंतजार करके हम लोगों को ये दिन बड़ा सुभाग्या है हम लोगों का कि हम इसे दिन के सक्षी बनेंगे तो हमने ये सोचा कि हम अपने परशासक है बनमारीलाल परहुद जी गवर्नर है उनको एक लैटर दें एक र्क्वेस्ट करें कि उस दिन पवितर दिन है तो उस दिन को और पवितर बनाने के लिए उस दिन बाईस एक चौविस को बाइन शौप मीट शौप और सिगरेट बग जाता है हमने तो रोकेस्ट की है मेलर सुन्दकान सावा ने अगर गवेनर सारफ मारी रोकेस्ट को मानते हैं तो ये एक चंडीगर वास्टियों के लिए अलग से तोफ़ा मिलेगा और हिंदू सावा के भी जो लोग है उन्होंने भी उठाई है कि उस दिन एक डिक्लेयर कि बिल्कुल बिल्कुल मैं उसमें मैंशन करना चाह रही थी कि छुट्टी भी डिक्लियर करूं लेकिन मैंने सुचा की पता है निये परशासक माने कर ना माने लेकिन छुट्टी भी उस दिन होनी चाहिए तां कि जो हमारे हिंदू समाज है घर बैठके भगवान श्राम जी क कि इस्ट भगवान शीराम जी है तो उनकी परान पतिष्टा है अगर हम बात करें चंदीगड कि कई लोग जा रहे हैं कई लोग नहीं जा पाएंगे और अपील भी कि जा रही है कि ज्यादा भीड़ भाड़ ना हो दिक्कत ना हो तो आप लोगों किस तरह से उन दिन रहने जा रहे हैं महलाओं की तो लगवग 500 महला है उसमें भाग लेने वाली हैं और 21 जनवरी को सु स्वागतम भगवान शीरी राम जी ठीक है जी उसका हमें की एक रंगोली बनाएंगे 31 फुट की लंबी जैसीराम लिखके और स्वागतम जैसीराम तो उस पर पूरे हम 11,000 दिय जलाएंगे अडवांस में दिये जलाएंगे कि भगवान शीराम जी आ रहे हैं आपका स्वागता आपका भग्वा स्वागता हनुमाद्धा में भी स्वागता जोद्य में तो है है तो 22 जनवरी को ऐसे की 11 से एक तो लाइब है पूरे देश में उसके बाद हम ढ़ाई बज हनुमाद्धा में पूजा करने आएंगे सब को राम जी की और से एक ध्वज हनुमाद्धी की और से गदा परशाद के रूम में सब को दी जाएगे तो प्रेज़ेंट नीना तिवारी जी ने बताया कि उस दिन बहुत बड़ा भव्य कारेकरम अयोध्या में भी हो रहा है और उसके साथ साथ यहां पर भी पूरा एक आयोजन किया जाएगा और उसके तैयारिया भी पूरी की जा चुकी है अला कि चंदिगर के परशाशक पर पंजाब के गवरनर बन्वारी लाल परोहिद को रिक्वेस्ट की गई है एक लेटर दिया गया है महिला सुंदर कान सभ के लोग है उन्होंने उस दिन छुटी डिक्लियर करने की भी बात की गई है रिक्वेस्ट की गई है उसके लिए भी लेटर मुख्यमंतरी बगवंत मान को भेजा जा रहा है कि पंजाब में गवरनर पंजाब को भी भेजा जा रहा है कि पंजाब में उस दिन छुटी हो परिगर से कैमरामेन विनोत कुमार के साथ मनोज राथी न्यूज एटीन बन्याओं